एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। रुक करेंगे खबरों का। यूपी में चुनावी सुपर फ्राइडे। यूपी में आज सियासी शुक्रवार है। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं, सूबे के सर्द मौसम में सियासत की गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है। राज्य में बड़ी हलचल नजर आने वाली है। एक तरफ बीजेपी के चाणक्य और देश के गृह मंत्री अमित शाह लखनऊ में होंगे, जहां निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष संजय निषाद के साथ बड़ी रैली करने वाले हैं। उधर अखिलेश यादव भी लखनऊ से सटे पड़ोसी जिले रायबरेली में अपनी विजय यात्रा निकालेंगे। वो रायबरेली में रहकर जनता की नब्ज टटोलेंगे। साथ ही लखनऊ में मौजूदा अमित शाह को जवाब भी दे सकते हैं। अखिलेश दोपहर करीब एक बजे अपनी विजय यात्रा निकालेंगे और गुरुबख्शगंज में लोगों को संबोधित करेंगे। तो वहीं अमित शाह दो बजे जनसभा को संबोधित कर सकते हैं। वहीं इसी बीच कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी भी अमेठी के दौरे पर रहने वाली हैं, जहां वो पदयात्रा कर वोटरों को साधने की कोशिश करेंगी। तो बीजेपी, कांग्रेस और सपा लगातार कोशिश कर रही है और इसीलिए हम सियासी फ्राइडे इसे कह रहे हैं, सियासी शुक्रवार कह रहे हैं, क्योंकि मौसम सर्द हो गया है लेकिन जो सियासी गर्मी है वो कम होने का नाम नहीं ले रही है। जैसे जैसे मौसम और ज्यादा ठंडा होगा, सियासी गर्मी और ज्यादा बढ़ती हुई नजर आएगी। तो यूपी का आज सियासी शुक्रवार, आज तमाम जगह पर तमाम बड़े चेहरों की रैलियां होने जा रही हैं। चुनावी वार शाह अखिलेश में आर या पार की लड़ाई बहुत तेज है। यूपी का चुनावी दंगल, किसका मंगल और किसका अमंगल, आखिर किसके सर ताज सजेगा और कौन औंधे मुंह गिरेगा। यूपी का चुनाव किसका चलेगा सियासी दाव। बहुत कोशिश की जा रही है, कई दाव पेच खेले जा रहे हैं, लेकिन सियासी दाव किसका सटीक बैठेगा ये देखना होगा। तो यूपी का आज सियासी शुक्रवार है। आज तीन रैलियां, जहां एक तरफ अमित शाह एक रैली को संबोधित करने जा रहे हैं, निषाद समाज को संबोधित करने जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अखिलेश यादव भी विजय यात्रा निकालेंगे, तो वहीं अमेठी में प्रियंका गांधी मौजूद रहेंगी। और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी रूबी सिद्दीकी मेरे साथ जुड़ गई हैं। रूबी, आज सियासी फ्राइडे है क्योंकि आज तीन चेहरों की तीन बड़ी रैलियां होने जा रही हैं, चाहे वो अमित शाह हो, अखिलेश यादव हो या प्रियंका गांधी हो। तो आखिर किस तरह का माहौल फिलहाल इन जगहों पर देखने के लिए मिल रहा है?
काजोल, देखिए, इंतजार सिर्फ इसी बात का था, जब चुनाव शुरुआत होती है पार्टियां अपनी कमर जो है वो पूरी तरीके से कस लेती हैं। आज ये दिन है जहाँ पे कांग्रेस, सपा, बीजेपी अपनी अपनी जगह अपने अपने क्षेत्रों में जाके आज लोगों के बीच है और अपनी बातों को फिर से एक बार रखेंगे। और कहीं ना कहीं ये भी कहा जा सकता है कि चुनावी माहौल में रैलियां, जनसभा, बैठक आम बात हो जाती है और अब आज के दौर में खासतौर से अगर हम बात करते हैं तो बड़े नेता हो या छोटे नेता हो, वो सभी लोग जन माध्यम के जरिए अपनी बातों को रखने के लिए खुद मंच पर पहुंचते हैं और ऐसे में कहा जा सकता है कि जनता तक पहुंचने के लिए सीधा माध्यम होता है, वो है जन रैली। यानी कि आज भले ही सपा हो या कांग्रेस हो या फिर कह सकते हैं बीजेपी हो, अपनी जो बैटिंग है वो शुरुआत कर चुकी है दो हज़ार बाईस को लेकर।
हम्म
अब से ही माना जा रहा है कि सभी पार्टियां,
बिल्कुल रूबी, चाहे वो लखनऊ हो, चाहे वो रायबरेली हो या फिर अमेठी हो, देखा जाए तो आप ग्राउंड जीरो पर इन तमाम जिलों में बनी रहती हैं। हालात कैसे हैं इन जिलों के, किसका सियासी पलड़ा ज्यादा भारी है?
काजोल देखिए, ये कहना बहुत मुश्किल होगा कि सियासी पलड़ा किसका भारी है, क्योंकि जनता किसी के मूड को पहले नहीं बताती है और खासतौर से जनता बाद में इस चीज का जवाब देती है, क्योंकि इंतजार होता है जब वोट वोट के लिए उनके दरवाजे पे एक बड़ा नेता पहुंचता है। हाँ, ये जरूर कह सकते हैं कि आज प्रियंका गांधी कोई भी वादा करी है, पहले भी करी है, आज भी कोई ना कहीं बातचीत होगी उनकी, महिलाओं के साथ जरूर उनकी बैठक होगी और इसके साथ ही साथ कई घर ऐसे भी हैं जहां बताया जा रहा है बैठने के साथ उनकी एक छोटी मोटी बातचीत भी होनी है।
हम्म
और वहीं सपा से बात अगर हम करते हैं तो सपा ने भी अपनी पूरी तरीके से तैयारी कर ली है।
बिल्कुल रूबी, और लखनऊ में आज बीजेपी के चाणक्य आने वाले हैं, क्या समय है उनके आगमन का और क्या तैयारियां हैं, क्योंकि निषाद समाज को साधने की कोशिश होगी।
अब
देखिए पहले से ही गठबंधन है, लेकिन उसके बावजूद भी कोशिश भरपूर है, यानी ये कहा जा सकता है कि बीजेपी कोई मौका नहीं छोड़ना चाहती, कहीं भी कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है, चाहे गठबंधन हो चाहे ना हो, चाहे वो इलाका ऐसा हो जो कि विपक्ष का गढ़ हो, हर कोशिश की जा रही है, हर मुमकिन कोशिश है।
बिल्कुल काजोल सही कहा, क्योंकि मौका है, दस्तूर है, तो इस बात को जरूर फायदा उठाना उनके लिए लाजमी है, क्योंकि आज भले ही निषाद पार्टी और बीजेपी मिलकर मंच को साझा कर रहे हो, लेकिन इंतजार अमित शाह का है, तो इससे यही अंदाजा लगाया जा सकता है कि यही अमित शाह प्रेजेंटेशन अगर आज अपना दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं आज जो बातें होंगी वो भी बाईस को लेकर बात होगी और जो पुरानी इनके जो पुराने काम हैं यानी योजनाएं हैं उन सभी को लेकर बातचीत होगी।
हम्म
भले ही छोटे मंच के साथ इनका शेयरिंग हो रहा है, लेकिन ये कहा जा सकता है कि आज जो मेन जो रैली है वो सबकी जो नजर है वो खास तौर पर अमित शाह की रैली पर बनी हुई है।
हम्म बिल्कुल, और लखनऊ में जो पकड़ है वो कितनी ज्यादा मजबूत देखी जा सकती है बीजेपी की?
देखिए काजोल, बीजेपी की अगर हम पकड़ की बात करते हैं, क्योंकि पहले से भी अभी तक में कुछ लोग कि रामलला के जो उनके पहले मैनिफेस्टो में जो बात थी वो उन्होंने पूरा किया है। और अब हर एक बात में उनका यही कहना होता है कि एक वादा पूरा हो चुका है, उसके बाद अब हम आप तक कुछ और नया पहुंचाएंगे। ऐसी तमाम ऐसी कई और भी बातें होंगी, इसको आज एक बार फिर से बुलाने की कवायद होगी। तो इंतजार इसी बात का है कि अमित शाह आएंगे, वो आखिरकार जनता के लिए क्या वादा करते हैं।
चलिए रूबी, आप मेरे साथ बने रहिए, मैं जल्द आपका रुख करूंगी। तो अलग अलग जगहों की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि तीन बड़ी रैलियां आज होने जा रही हैं, चाहे वो रायबरेली हो, अमेठी हो, लखनऊ हो। यहाँ पर पक्ष हो या विपक्ष, हर कोई अपनी मजबूत पैठ बनाने की कोशिश कर रहा है। रायबरेली से मेरे सहयोगी राजू तिवारी मेरे साथ जुड़ गए हैं। राजू, रायबरेली गढ़ तो कांग्रेस का रहा, लेकिन अब कहीं ना कहीं यहाँ पर जो सियासी हलचल है, सियासी हवा जो है, वो दूसरे जो विपक्षी दल हैं उनके भी बहती हुई नजर आती है।
जी बिल्कुल, बताना चाहूंगा कि जिस तरह से रायबरेली हमेशा शुरू से ही हमें कुल मिला के कांग्रेस का गढ़ कहा जाता है और यहाँ से प्रधानमंत्री चुने जाते थे, उसी को लेकर सभी पार्टियों में खासी उहापोह की स्थिति देखने को मिल रही है।
हम्म
सबसे पहले स्मृति ईरानी जी आई रायबरेली एक दिवसीय दौरे पर, जहां जनसभा को संबोधित किया और कई तोहफे भी दिए। इसके बाद आज दो दिवसीय यात्रा, विजय यात्रा लेकर राष्ट्रीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी रायबरेली पहुंच चुके हैं, जहां सबसे पहले ये चुरवा बॉर्डर पर पहुंचे और वहां बजरंगबली का एक प्रसिद्ध मंदिर है, वहां पे दर्शन किए, आशीर्वाद प्राप्त किए।
हम्म
और दो दिवसीय दौरे में पहले दिन और सबसे पहले वो बछरावां में जनसभा को संबोधित करेंगे। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि अभी तत्काल यहाँ पे अखिलेश यादव अपनी विजय यात्रा लेकर पहुंच चुके हैं और यहाँ पे
बिल्कुल, अगर राजू बात की जाए रायबरेली की तो सपा यहाँ पर कहीं ना कहीं बहुत कमजोर है, जो मजबूत मजबूत स्थिति है वो यहाँ पर कांग्रेस की रहती है। तो ऐसे में कांग्रेस का किला भेदने में कितनी मेहनत यहाँ पर सपा को करनी पड़ सकती है?
जी बिल्कुल, वही सबसे बड़ी चीज ये है कि कांग्रेस कहीं ना कहीं दौर में थी रायबरेली में, लेकिन जो यहाँ का हुजूम देखने को मिल रहा है अखिलेश यादव जी के विजय यात्रा को लेके, तो उससे कहीं ना कहीं ये दिखाई पड़ रहा है कि समाजवादी पार्टी आ, अपना वोट का बढ़ाने के लिए यहाँ राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पहुंच चुके हैं और भारी संख्या में यहाँ हुजूम मौजूद है। लोगों लोगों में कहीं ना कहीं भारी उत्साह दिखाई पड़ रहा है।
हम्म
और अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो राजनीतिक पारा है वो पूरी तरह से गर्म हो चुका है, क्योंकि सारी पार्टियां अपना अपना पत्ता खोल चुकी है और कहीं ना कहीं जनता को लुभाने का प्रयास कर रही है। हालांकि ये देखने वाली बात होगी कि चुनाव का रिजल्ट क्या होता है, लेकिन सारी पार्टियां अपना अपना दांव पेच खेल रही हैं।
बिल्कुल राजू, अखिलेश यादव यहाँ कितनी देर तक रुकने वाले हैं और ये जो विजय यात्रा है वो कौन कौन से इलाकों पर होकर निकलेगी? क्योंकि रायबरेली में अगर देखा जाए तो बहुत सारे सियासी मुद्दे हैं जिनको भुनाने की कोशिश यहाँ सपा जरूर कर सकती है।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, बता दूं कि ये दो दिवसीय दौरा है जो काफी अहम माना जा रहा है। अखिलेश यादव जी स्वयं अपना दो दिन यहाँ देंगे और पूरे छह विधानसभा का दौरा करेंगे, छह विधानसभा में जनसभा करेंगे और जनसभा को संबोधित करेंगे।
हम्म
तो ये चुनावी कहीं ना कहीं रणनीति तय की जा रही है समाजवादी पार्टी की तरफ से। वहीं भाजपा भाजपा भी पे निशाना साधने में लगी हुई है, कहीं ना कहीं अपना वो कर रही है। लेकिन समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के आने पर जो हुजूम दिखाई पड़ रहा है, कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी के लिए अच्छे संकेत दिखाई पड़ रहे हैं।
बिल्कुल, और इस भीड़ को लेकर किस तरह का अंदाजा लगाया जा सकता है राजू?
जी बिल्कुल, यहाँ पे जो भीड़ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि ये जो विजय यात्रा का आज पहला दिन है, तो उसको लेकर जो भारी संख्या में लोगों का उत्साह है और भीड़ है, तो कहीं ना कहीं अच्छे संकेत देखे जा सकते हैं समाजवादी पार्टी के।
हम्म ठीक है, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो ये तस्वीरें हम आपको रायबरेली, लखनऊ और अमेठी से दिखा रहे हैं, जहां पर आज बड़ी रैलियां होने जा रही हैं। चुनावी दंगल, किसका मंगल किसका अमंगल, ऐसे तमाम जो सवाल हैं वो लगातार उठ रहे हैं, चाहे वो अमेठी हो, रायबरेली हो, लखनऊ हो। बड़े चेहरे, चाहे वो सपा के हों या फिर बीजेपी को हो या फिर कांग्रेस के हों, वो आज यहाँ आगमन करने जा रहे हैं। लखनऊ में अमित शाह होंगे, रायबरेली में अखिलेश यादव पहुंच चुके हैं, इसके अलावा अमेठी में प्रियंका गांधी मौजूद रहने वाली है। किसका पलड़ा ज्यादा भारी होगा ये देखना होगा। फिलहाल कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी, क्योंकि जिस तरह का हुजूम देखने के लिए मिल रहा है उससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि अभी कुछ भी कहना बेहद जल्दबाजी है और ये यूपी का माहौल है, कभी भी कुछ भी बदल सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।